Hello and Welcome to Cocktail Cooking आज हम बनाएंगे धाबा स्टाइल सीताफल क्रीम ये बहुत ही easy और yummy dessert है सीताफल इसे हिंदी में कहते हैं लेकिन अंग्रेजी में इसे custard apple कहा जाता है famous सीताफल क्रीम बनाने के लिए हमें चाहिए some ice cream सीताफल का pulp या गूदा वो चाहिए हमें और sugar और थोड़ी whipped cream तो चलिए बनाना शुरू करते हैं इड़ेज़ट बनाने के लिए सीताफल का गूदा अलग करना बहुत ज़रूरी है तो वो आप सबसे पहले अलग करके रखते अब एक बाउल ले ले उसमें add कर दे whipping cream मैंने इदर one cup cream लेके उसको अच्छी तरीके से फेट लिया है बीटर के साहिता से वो आप उसमें add कर दे फिक्रीम में add करने के बाद आप उसमें add कर दे ice cream मैंने 500 gram ice cream add की है फिर आप उसमें add कर दे 3 tablespoon powdered sugar थोड़ी सी चीनी लेके आप उसे mixer grinder में पीस ले तो वो उसका powder बन जाता है वो आप उसमें add कर दे 3 tablespoon तमाम चीजों को आप विक्सर की साहिता से अच्छी तरीके से mix कर दे मैंने इदर electric beater से अच्छी तरीके से बीट कर लिया है whip cream, ice cream और शकर अच्छी तरीके से मिलाने के बाद सीता फल का pulp या गुदा आप उसमें जो आपने निकाला था वो आप उसमें add कर दे तमाम चीजों को अच्छी तरीके से mix कर ले मीठा कम जादा आप इसमें कर सकते हैं अगर ये चार चीज़े आपके घर में मौजूद हो सीता फल, ice cream, whip cream, शकर तो सीता फल क्रीम बनाना कोई मुश्किल बात नहीं कोई भी से बना सकता है ये बहुत ही easy, fast और delicious डेजर्ट साबित होगा अगर आप ध्यान रखे हैं कि आपको इसमें wellina ice cream इस्तिमाल करनी है क्योंकि उसी में ही custard जो है सीता फल उसका flavor जो है जाइका निखर के आएगा उसमें अगर आप दूसरा कोई flavor इस्तिमाल करते हैं ice cream का जैसे chocolate strawberry या कोई भी तो उसमें शायद उसका टेस्ट जाइका जो है वो change हो जाए सीता फल क्रीम अब तयार है आप इसे enjoy कीजिए और ये dessert भी मैंने अपने कजीन भाई की demand पे बनाया है जैसा कि आप देख सकते हैं उसे बहुत ही जादा माशाला से पसंद आया है अगर आप कोई recipe अच्छी लगी तो आप इसे ज़रूर like share करें और comment box में आप अपने demands और suggestions हमें बता सकते हैं हर recipe के ingredients और measurements आपको नीची description box में मिल जाएंगे आप चाहें तो चेक कर सकते हैं और भी जादा असान भैतरीन और मज़ेदार recipes के लिए हमें जरू सबस्क्राइब करें खाईए खिलाईए दुआओ में याद रखिए